दोस्तों, shiv kripa परिवार में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, एक बहन ने कमेंट में एक प्रश्न किया कि क्या औरतें पितरों की पूजा कर सकती हैं? ये प्रश्न कई माता और बहनों के दिमाग में चल रहा था और कई कमेंट आए थे। तो आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि औरतें अगर पितरों की पूजा कर सकती हैं तो कैसे कर सकती हैं और किस अवस्था में कर सकती हैं, किस दिन कर सकती हैं, किस प्रकार से कर सकती हैं। तो ऑडियो को पूरा सुनना ताकि इस प्रश्न का उत्तर आपको अच्छी तरीके से मिल पाए। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे हैं shiv kripa परिवार पे, तो आपके सीधे हाथ पे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा दीजिए ताकि आप shiv kripa परिवार के साथ जुड़ सकें। साथ ही बेल आइकन को, घंटे के निशान को भी, ताकि जो भी जानकारी डालें हम, जो भी प्रश्न का उत्तर डालें वो आपको सबसे पहले मिले। औरतें पितरों की पूजा कर सकती हैं, पर कब कर सकती हैं? पहली बात, जो पितृ जो होते हैं हमारे घर के, वो अग्र पूजा के अधिकारी होते हैं, यानी सबसे पहले जो होती है वो पूजा पितरों की होती है हमारे घर में। और पितरों की पूजा के लिए हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, हमारे जो जैसे हमारे दादा हो गए, हमारे पापा हो गए, वो पितरों की पूजा करते हैं और पितृ पहले उन्हीं की पूजा को स्वीकार करते हैं। अगर दादा और पापा जैसे हमारे हैं जो करते हैं पूजा, अगर वो नहीं है, अगर वो है ही नहीं, यानी गुजर गए हैं, तो जो पोता है वो पितरों की पूजा करेगा। यानी घर में से एक लड़का जो वंश को आगे बढ़ाता है वो पितरों की पूजा पहले करेगा। तो पितृ जो हैं वो बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। ऐसा नहीं है कि औरतें पूजा नहीं कर सकती, औरतें भी पूजा कर सकती हैं, पर जो लड़कियां हैं घर की, जो बहनें हैं, वो पितरों की पूजा नहीं कर सकती, क्योंकि उनको शादी होने के बाद किसी और के घर जाना होता है। और जो उस घर की बहू है, क्योंकि उसके घर के देवता फिर उसके मायके वाले नहीं, उसके ससुराल वाले देवता जो घर के हैं वो माने जाते हैं। तो जो औरत जिस घर की बहू है तो उसके पितृ भी वही कहलाएंगे, और वो जो औरत है वो उस घर के पितरों की पूजा कर सकती है। पर अगर कोई ऐसी मजबूरी हो या कोई ऐसी मर्जी हो, मजबूरी और मर्जी के कहने का मतलब है, मजबूरी का कहने का मतलब अगर उनके घर में कोई बुज़ुर्ग ना हो कोई पुरुष ना हो ऐसा। पुरुष का मतलब ये नहीं कि चाचा ताऊ, आपके घर की बात हो रही है। कई लोग ये समझते हैं कि मान लीजिए एक घर में चाचा ताऊ हैं तो चाचा ने तो पितरों की पूजा कर दी, ताऊ ने तो पितरों की पूजा कर दी, तो मुझे क्या ज़रूरत है पितरों की पूजा करने में। एक बात आपको बता दूं कि अगर चाचा और ताऊ और आप, यानी कि आपके घर में जो शादी हो चुकी है सबकी और अलग-अलग सब रहते हैं, तो अलग-अलग पितरों की पूजा होगी। आप अगर वो पितरों की पूजा करते हैं तो आपको भी पितरों की पूजा करनी होगी, यानी अलग करनी होगी पितरों की पूजा। चाहे जो स्थान आपने बना रखा हो पितरों का, चाहे वो एक ही हो और आपके चाचा ताऊ वहीं पितरों को स्नान कराते हो तो वहीं आपको भी पितरों को स्नान कराना है। पर पितरों की जो पूजा है वो जो उस घर की बहू है वो कर सकती है, पर उस घर की जो बहनें हैं वो नहीं कर सकती जिनकी शादी नहीं हुई। चाहे शादी हो भी चुकी है तो भी वो बहनें उस घर में पूजा नहीं कर सकती पितरों की। वो अपने ससुराल में जो पितर हैं उनकी पूजा कर सकती है। अब मर्जी से कैसे, मान लीजिए कोई जो महिला है वो भगत बनना चाहती है या पितरों की साधना में आगे बढ़ना चाहती है तो वो मर्जी से अपने कर सकती है। जैसे कोई पुरुष भी कर रहा है पितरों की पूजा और महिला भी कर सकती है। पर पितरों की पूजा के लिए ये बात महत्वपूर्ण है कि जो पुरुष हैं या उस घर का जो वंश है, जो लड़का है, अगर वो पूजा करता है तो उसका फल बहुत जल्दी प्राप्त होता है। अगर पोता है वंश का, जो अगर पूजा अगर अधिकारी होता वंश का पोता, अगर पोता पूजा करता है चाहे दादा ना करे तो भी पूजा स्वीकार होती है। पर अगर पूजा का तरीका ना पता हो तो एक अलग बात है। अब महिलाएं किस प्रकार से पितरों की पूजा कर सकती हैं? तो महिलाएं अमावस्या के दिन पितरों को स्नान करा सकती हैं, उनका दीपक जला सकती हैं, उनके नाम का घी का धूप बत्ती लगा सकती हैं, उनका भोग प्रसाद बना सकती हैं, उनको भोग लगा सकती हैं। पर मासिक धर्म में, मासिक धर्म आने पर जो महिलाओं का आता है हर महीने, तो उस समय पितरों की पूजा ना की जाए महिलाओं के द्वारा खासकर, ना ही उनके लिए पितरों के लिए भोजन बनाया जाए। जो भगवान को भोजन अर्पित किया जाता है, चाहे वो आपके इष्ट देव को, चाहे वो आपके पितृदेव को, मासिक धर्म में महिला वो भोजन नहीं बनाएगी उनके भोजन खाने के लिए, यानी जो भोग लगाने के लिए भोजन नहीं बनाएगी। बाकी जो औरत है, उस घर की जो बहू है, वो पितरों की पूजा कर सकती है, साधना भी कर सकती है ग्यारह दिन की, ऐसी कोई बात नहीं है। पर कोशिश यही होनी चाहिए कि पुरुष और जो वहाँ का वंश को आगे बढ़ाने वाला जो लड़का है वो पितरों की पूजा करे तो उस घर में पितरों की ज़्यादा कृपा होती है। हमारे घर में जो बरकत जी किसके हाथ में होती है, वो पितरों के हाथ में होती है। हमारे घर की वो बरकत होती है। पहली डोर घर की बरकत की वो पितरों के हाथ में होती है। जब पितृ प्रसन्न होते हैं तो आपके घर में बरकत आती है और साथ साथ में आपके घर काम में बरकत होती है, कारोबार में बरकत होती है। तो महिलाएं पितरों की पूजा कर सकती हैं, वो मैंने आपको बता दी। मुझे आशा है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप पहली बार हमारे चैनल shiv kripa परिवार पे हैं तो आपके सीधे हाथ पे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा दीजिए ताकि आप shiv kripa परिवार पे जुड़ सकें और ऐसे ही प्रश्नों के उत्तर आपको मिल सकें। बेल आइकन को दबा दीजिए, लाइक कीजिए, जानकारी अच्छी लगी है तो शेयर कीजिए और बहनों और भाइयों तक, ताकि इसी प्रकार का अगर किसी और का भी प्रश्न हो तो इस वीडियो के द्वारा उनको उसका उत्तर मिल पाए। बाकी भोलेनाथ से विनती करता हूँ कि उनकी दया कृपा आपके ऊपर बनी रहे, बाबा आपके तमाम सपनों को पूरा करें, आपकी झोली भरें। हम मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय।